गड़वा जिला के भंडरिया प्रखंड के बगवार टोला चीनी आही में बीदी रात्री जंगली तेंदुए ने नंदूराओं के भैस पर हमला कर दिया जिससे भैस की मौत हो गई रविवार की सुभा वनवेभाग की टीम ने घटना स्थल पर पहुँच कर मामले की जाच की वनवेभाग ने इसकी पुष्टी की है जानकारी के नुसार नंदूराओं रात्री में पेड के नीचे भैस को बान दिये थे रात्री में तेंदूराओं ने भैस पर हमला कर दिया भैस के मौके पर ही मौत हो गई भैस के सिर के उपरी हिस्से को तेंदूराओं खा गया अन्य मवेशी तेंदूराओं को देकर बिदक रहे थे मवेशियों को बिदकता देख घर के लोग जाग गए घर की मैला परमेच्वरी देवी टॉर्च ले कर पाहा निकली जैसे ही टॉर्च की रोशनी तेंदुए पर पड़ी वो भागने लगा कुछ दुरी तक तेंदुए पीछे मुड़ मुड़ कर देखता रहा तब तक घर के सारे लोग जाग चुके थे घर्टना की खबर लोगोंने वनवे भाग को दी वन कर्मी तुशार कुमार एवं दयानन्द कुमार घर्टना स्थल पर पहुँचे घर्टना की जानकारी ली तेंदुए के पैर के निशान को भी रिकॉर्ड किया गया भैस पर कौन सा जानवर हमला किया है इसकी जहांच की जाएगी उन्होंने भैस की मुआफजा से संबंदित कागजात नंदु सिंग को दिया और कागी से भर का रावेदन के साथ वन कारियाले में जमा करें इससे मुआफजे की राशी दी जाएगी गर्ता के बाद नंदु राओं के पूरे परिवार में गम का महौल है अधार नाय उधार ले जाए मिनिमम डाउन पेमेंट के साथ अब आपके सहर गढ़वा में स्री हरी इलेक्रोनिक्स लेकर आया है 0% ब्यासदर पर बजास फाइनांस के द्वारा फ्रीज, कूलर, LED TV, वाशिंग मसीन, डिप फ्रीजर, AC और भी इलेक्रोनिक्स के समान हमारा पता है में रोट गढ़वा, किलर सोरूम के बगल में